तो चलिए सबसे पहली चीज तो एक समझ लेते हैं अक्सर यूजर्स जब आते हैं स्टॉक्सों पे तो स्टॉक्सों क्योंकि एक बहुत ही वास्ट प्लाटफॉर्म है और सारी चीज़े सपोर्ट करता है तो मल्टी लेक के लिए हम फिर से आपको एक बार दिखा देते हैं हर आने है तो स्टेप्स यहां पर बटन यह जो दिया गया है इससे आप ओपन करेंगे तो एक हेल्प डॉक्यमेंट ओपन हो जाता है ठीक है सेकंड स्टेप हो जाता है जैसी आपके यह लोग इनों के जैसे आप ग्रीन टिक देख रहे हैं आपने एक बर ब्रोकर प्रोसेस कर अब चलते हैं स्ट्राटेजी बना लेते एक रोलिंग स्ट्राडल की तो मान लीजे मैंने यहां पर एक बैंक निफ्टी ले लिया हम क्विकली देखेंगे मैंने बैंक निफ्टी ले लिया मैंने लिस्ट में दे चॉट श्राडल से लेकर लिया अब आपकी इच्छा है आप अगर ड्लिक मैनूलिक करना चाहए तो बिल्कुल कर सकते हैं तो मैंने एक शॉर्ट थाडल यहां पर सलेक कर लिया एग और यहां है पहले तो हम देख ले थे कि हम रो स्राइडल रोलिंग स्राइडल करेंगे ओंद बेसे ओफ प्योर अंडरलाइंग मुवमेंट ठीक है तो मैं यहां पर कंबाइंड टार्गेट अगया पर यह बीच वाला एरिया इसमें मैंने टार्गेट में सेलेक कर लिए अंडरलाइंग मुवमेंट अब यह तीन प्रकार से चलता है या तो प्रसेंटेज हो गया या आपकी आपसलूट वैलिउस हो गया अपसलूट से मेरा कहने का मतलब है कि 42,212 रुपे या 42,100 रुपे इस सरीके से और तीसरा हो गया आपकी रिलेटिव वैलिउस कि मैं यह तो हो गया एक हमारा वान साइड अब हम सेम चीज स्टॉप लॉस पर भी कर लेंगे ठीक है तो अब मैं यहां पे भी अंडरलाइंग मुवमेंट पर कर ले रहा हूं स्टॉप लॉस पर बीस पॉइंट अब इसमें भी चोईस मेरे पास अविलेबल है कि मेरे को यहां पर सेलेक्ट कर देंगे री एक्जीक्यूट ठीक है न तो इसका मतलब क्या हो गया टार्गेट में भी रीग्जीक्यूट स्टॉप लॉस में भी एक परामिटर तो आप अधर सेटिंग्स पर आ जाएंगे अब कई लोगों की रिक्वार्मेंट होती कि देखिए कर सकते हैं अब पॉट्फोलियो री एक्जीक्यूट काउंट यहां पर 20 होता है मैंने उसको पाच कर रखा था ताकि मैं इस वीडियो में आपको दिखा पाऊ वरना बहुत सारे एक्जीक्यूट होने की संभावना होती है ठीक है ना तो अगर मैंने 60 सेकंड का वेट डाला है ठीक है न तो आपके पास एक यह भी चॉइस एविलेबल है तो अब यहां पर एक तरीका हो गया हमारा अंडरलाइंग मुवमेंट का आपके 20 पॉइंट्स तो मैं यह 10 कर देता हूं यहां पर सिर्फ आपको समझाने के लिए था ताकि हम फटा-फट से देख पाएंगे क कि मुवमेंट किस तरीके से हो थी क्योंकि rolling straddle execute करने की हमारे पास multiple flexibility जिसे हम इस वीडियो में समझेंगे ठीक है तो यहां पर मेरे 10 points है अगर मेरे को plus करके values मेरी देखनी है तो यहां पर आप देख सकते कि मेरी target and stop loss इसने print कर दिया है यहां पर ठीक है ना इस value पर आते ही कि मेरा target या stop loss hit हो जाएगा ठीक है तो अब हम देखते हैं कि कितने seconds लगते हैं और यह हमारा execute होता है तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कि हमारा जो portfolio है वो re-execute हो चुका है ठीक है ना अब फिर से हमारा जब movement आएगा प्राइस का तो immediately वहां पर फिर से re-execution हो तो हम इसे चलने देते हैं ठीक है अब हम देखेंगे एक second way out जो की एक smarter way out है rolling straddle चलाने के लिए ठीक है तो let's begin with that मैं फिर से आ जाता हूँ आपकी बार मैं निफ्टी ले लेता हूँ है ना तो थोड़ा सा एक change हो जाएगा तो चलिए यहाँ पर एक short straddle हमने ले लिया अभी तक आपने देखा था तो बड़ा simple है यहाँ पर मैंने मान लीजे इसको निफ one लगा नाम दे दिया and again in monitoring other settings में अगर मुझे delay डालना है यह portfolio accounts तो मैं बिल्कुल change कर सकता हूँ अगर आपको portfolio भी candle close basis पे करना है यानि target and stop loss तो आप यहाँ पे combined target में जैसे target real time चाहते हैं यह stop loss आप candle close basis चाहते हैं तो आप बिल्कुल वो भी define कर सकते हैं monitoring में अब आ जाते हैं हमारी जो primary requirement है तो सबसे पहले मैं सीधा stop loss पे आ difference इसमें advantage ही है कि मान लीजे मैंने 100 lots ले लिए ठीक है अब चाहे buying करें या selling करें ठीक है तो यह देखें हम जब बात भी करें तो हमारा पीछे अपना re-execution चलता जा रहा है बिल्कुल अपने defined note पे तो यहाँ पर यह loss and underlying range मैंने select कर लिए अब इसमें मेरे को एक value मिल जाती extra combined loss कि मैंने का भई एक overall safety parameter 10,000 रुपे का मैंने डाल दिया ठीक है अब उसके बाद मैंने यहाँ पर underlying goes below अब यह देखेगा बड़ा खुबसूरत सा कैचा कि यहाँ पे भी absolute values considered होती है यानि 17,150, 17,200 जो आप value actually डाले for example या फिर आप relative जैसे मैंने डाला negative 10 and underlying goes above यानि कि and re-execute कर देना ठीक है ना तो कई लोग 100.500.200 उस पे भी काम करते हैं ठीक है ना तो यह बड़ा smart तरीका हो जाता है इसमें आपको profit stop loss trailing भी मिल जाती है कि भई हर 2000 रुपे पे 1000 रुपे ट्रेल करते जाओ तो आप वो भी set कर सकते हैं अब आ जाते कंबाइन टार्गेट प मैं यहाँ पे combined profit भी define कर सकता हूँ यानि MTM basis पे की 10,000 या 20,000 रुपे उसके अलावा मैं यहाँ पे trailing profit locking भी कर सकता हूँ इस्तमाल तो मेरे पास एक ये भी advantage रहता है कि जैसे हर 10,000 रुपे के profit पे minimum आप lock कर देना profit को 9,000 पे ठीक है ना और आगर आप trailing चाते कि हर 5000 पे trail करते जाओ तो बिल्कुल आप वो भी define कर सकते हो ठीक है ना तो यह आपकी choice है आपको either of the two fields use करने हैं तो आप either of the two fields use कर सकते हैं आपको चारो यूज करने हैं तो आप चारो भी use कर सकते हैं तो that is absolutely your choice उसके उपर भी अगर आप चाते हैं कि नहीं leg basis पे भी आपके पास रेंज का सहरा लिया है दोस्तों यह जो complexities होती है यह जो beautiful way में handling होती है यह stocks अपने आप में काफी capability के साथ handle करता है unlike any web based amateur systems जो की तो जैसा कि आपने देखा कि यहां पे हमने अभी बड़े खुबसूरती से एक loss and underlying range के feature को cover up किया है और अब हम इसे save करके fire कर देते हैं ठीक है ना तो यह निफ 1 मेरा fire होगा अब यह पीछे इतने सारे pop-ups इसलिए हैं because slicing भी कर रहा है क्योंकि हमने slow lot का order fire किया है तो आप देखे यह str1 रेक्स 5 आ गया यानि कि यह last है इस पड़ाओ का क्योंकि हमने पांच बार portfolio re-execute count दिया था bank nifty को बट अभी हमारा निफ 1 अभी तक चल रहा है दस point के movement पे कहीं ना कहीं वो wait कर रहा है कि हमें negative या plus side ठीक है मैं फिर से आपको दिखा देता हूं यहां पे stop loss म है हमने negative 10 और 10 यहां पे डालागर आपकी देड़ सो है 200 है requirement तो आप negative 200 और यह बड़ा ही smart feature है आपके rolling straddles को manage करने के लिए ठीक है ना यह आपको काफी जादा ease देता है कि आपके straddles यहां पे अपने आप execute होते रहेंगे या आपकी कोई भी multilex strategy होने दीजे आपने up to 8 legs क कोई strategy बना रहा कि भी आप anticipate कर रहें it is not just about rolling straddles ठीक है ना loss and underlying range का advantage क्या है कि मान लीजे मैंने एक portfolio बना लिया up to 8 legs का you know थोड़ा bearish movement में या bullish हो या मेरा hedge portfolio है बट मैं चाहता हो कि यह खतम हो जाएगा उस loss and underlying range breach होते है यानि nifty या bank nifty के इतने points के बाद मेरे लिए वो बेक बार है तो either side you know whether it's loss or profit तो यह दोनों ही चीज़ें अगर आपकी calculated है तो loss and underlying range आपको बहुत जगे पे फाइदा देता है अब बारी आ जाती हम एक और portfolio बनाएंगे यहाँ पे हम एक खुबसूरत सा example ले लेंगे हम फिर से अब चले जाते हैं bank nifty पे ठीक है और अब की बार म ठीक है और मैंने यहाँ पे दो लेग ले लिए मान लीजिए nearest premium पे 20 रुपए पे and depth मैंने कर दिये 30 ठीक है न तो जो भी nearest होगा 20 के आसपास का पहला वो यह pick कर लेगा ठीक है अब आप देखे कितने smartly हम यहाँ पे strategies को बना लेते हैं easily बिना किसी दिक्कत के बिना किसी complexity के अब यहाँ पे मैं nearest delta भी ले रहा हूँ यानि मैंने premium और delta को mix कर रहा हूँ ठीक है और let's say 0.3 इस case में delta की case में 10 की depth बहुत होती है आपको उस से जादा रखने की ज़रूत नहीं है and 0.2 कर देते हैं चलिए and by C by P ठीक है न तो हमने सारी एक buying की strategy बना लिए अब इसमें अब यहाँ पर मैं सीधा stop loss पर आ रहा हूँ और फिर से मैं loss and underlang range को select कर रहा हूँ ठीक है और मैंने यहाँ पर डाल दिया कि भाई 1000 रुपे या 2000 रुपे चलिए and फिर से मैंने negative 10 और plus 10 ही रखा है जादा बड़ा वो नहीं movement रख रहा हूँ मैं इसको negative 20 कर देते हैं and underlying about 20 ठीक है तो bank 1 save portfolio ठीक है रोके देज नहीं सलेक किये ते हमने, देज हमने सलेक कर दिये चलिए जालिए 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 प्याइट प्याइट की वाल्यू नेगेटिव भी ठीक है ना it is saved and let's fire in the hole ठीक है तो आप देख सकते कि इसने बड़े खुबसूरती के साथ मेरे nearest premium nearest delta की strikes को पिक करके execute कर दिये अब साथ साथ वो जो है manage कर रहा है system मेरा target and stop loss को on the basis of underlying value ठीक है तो यह देखे अब जाके nifty का rex one execute हुआ है हमारा ठीक है यह वाला जो portfolio था जो हमने nifty का बनाया था loss and underlying range पे तो इत्ता समय लग गया हुए 10 points का move आने में and इस वक्त जो हमारी strategy चल रही है वो BNK 1 चल रही है जिसमें हमने nearest premium nearest delta strikes उठाई है and stop loss value में हमने underlying movement को 20-20 points पे दिया हुआ है और यहाँ पे हम re-execute भी select कर दे रहे हैं तो यह constantly उसे loop में re-execute करता रहेगा और यहाँ पे आप नीचे देखेंगे देखें यह grid logs जो है यह आपके सबसे अच्छे दोस्त है क्योंकि यह सारी चीज़े capture करके आपको बता देते कभी आपसे accidentally कोई setting कुछ गलत है या कोई action ऐसा perform हुआ है जहाँ पे आपको लगता है कि नहीं हुआ है तो यह logs आपको हमेशा help करते हैं जैसे यहाँ पे मैंने जैसी set किया BNK1 तो उसने मुझे सीधी range दिखा दी कि भाई below this and above this यह close हो जाएगा जैसे ही वो reach होगा and immediately एक fresh portfolio fire हो जाएगा तो दोस्तो इतीन तरीके आपने देखे आज rolling straddle stocksो में आप किस तरीके से fire कर सकते हैं and best part जितना ही complexity से stocksो handle करता है live executions को उतनी ही जादा back testing में भी back in zone जो की back testing vertical है आपको back testing and simulation की facility provide करता है unlike any web based system who are designed only for basic handling capabilities तो अगर options आपकी चाहा है तो stocksो और back in zone ही आपकी रहा है ठीके ना तो उमीद करते हैं कि आपको आज यह rolling straddle के तरह तरीके के videos helpful रहे होंगे and जल्दी आप हमसे जुडेंगे तो thank you friends, thank you for watching regular updates channel पही आते हैं तो आप यहाँ पे subscribe रहें and enjoy, thank you करते हैं